वेलकम बैक, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल के TGT PGT कला के आज के इस वीडियो में। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं कला के तत्व, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है कला से संबंधित कला के तत्व, और इससे एक से एक बेहतरीन क्वेश्चन अभी तक आगामी परीक्षाओं में पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाएंगे। तो उसी का जो है मैंने पहला भाग लिया है और इसमें अच्छे खासे क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो इसलिए पहला भाग अभी मैं आपको दे रहा हूँ, उसमें जो है कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिए हैं। तो मित्रों, अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा, और जो नए हैं वो चैनल को subscribe करके बेल आइकन के साथ जरूर जुड़ें। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहा है। पहला क्वेश्चन पूछ रहा है, लेपन स्वरूप की मणि नौकाशी विधि निम्न में से किससे संबंधित है? बिल्डिंग से, निदर्शन से, ढालना से या उत्कीर्ण से? तो लेपन स्वरूप की मणि नक्काशी विधि किससे संबंधित है? तो पहले क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, उत्कीर्णन से। किससे संबंधित है? उत्कीर्णन से संबंधित है। आगे दूसरा क्वेश्चन आपका पूछ रहा है कि सामान्य व्यवहार में उनके प्रयोग के अनुसार रंगों का सही क्रम चुनिए। यानी सामान्य व्यवहार में ये जो रंग हैं इनका प्रयोग का सही क्रम क्या है? एक, दो, तीन या चार, तीन, एक, दो या चार, दो, तीन, एक या चार, या कह रहा है तीन, एक, चार या दो। तो रंगों का सही क्रम क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों बी, तीन, एक, दो, चार। तीन मतलब पहले ये रहेगा, ठीक है, उसके बाद एक यानी उसके बाद दूसरे स्थान पर यह रहेगा क्रम में, उसके बाद दो यानी तीसरे स्थान पर यह रहेगा, और आखिरी में ब्लैक चौथे स्थान पर रहेगा, ठीक है। तो ये है क्रम सही उसका, ठीक है। तो B is the right answer. आगे चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा पूछ रहा है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है मित्रों, एक घन के सामने से अवलोकन करने पर उसके कितने आयाम दिखाई देते हैं? यदि घन का एक किनारा आपसे ठीक सामने बीचों बीच हो और यह आपके दृष्टि स्तर से नीचे रखा हो, तो घन आपको पता ही होगा कैसा होता है। घन बिल्कुल ऐसा होता है, देख लीजिए, और आपने लीडो का गोटी देखा होगा, बिल्कुल ऐसा होता है घन। तो कितने होते हैं स्तर नीचे से रखें दृष्टि से देखने पर इसके? चार, दो, तीन या एक। तो क्वेश्चन नंबर तीन का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी, तीन। कितने दिखाई देते हैं? तीन, ठीक है। आगे अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, निम्नलिखित में से कौन सी कला त्रिआयामी कला रूप है? मूर्तिकला, चित्रकला, छापा चित्रकला या संगीत कला। तो इन चारों में से कौन सी कला जो है वो त्रिआयामी कला रूप है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा ए, मूर्तिकला। कौन सी कला? मूर्तिकला है जो वो त्रिआयामी कला रूप है, ठीक है। आगे चलिए अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, इम्पास्तो तकनीक में इनमें से किस माध्यम का इस्तेमाल नहीं किया जा सकता? इम्पास्तो एक तकनीक है, ठीक है, इनमें से किस माध्यम का उसमें प्रयोग नहीं किया जा सकता? तेल रंग का, एक्रिलिक और तेल रंग का, एक्रिलिक रंग का या पानी के रंग का, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर जो होगा वो क्या होगा मित्रों? डी, पानी के रंग, ठीक है। इम्पास्तो तकनीक में इनमें से किस माध्यम का इस्तेमाल नहीं किया जाता? तो पानी के रंग का इस्तेमाल इसमें नहीं किया जा सकता। और इम्पा इम्पास्तो तकनीक का जो है सबसे पहले आरंभ जो है वो ब्रिटिश चित्रकार जिनका नाम था जॉन वेल्टबाई, ठीक है, जॉन वेल्टबाई, ये थे इम्पास्तो तकनीक के पहले, इन्होंने शुरुआत किया था, ठीक है। आगे बढ़ जाए, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का कौन सा रंग भूमि की उपजाऊपन, विकास और मंगलता को दर्शाता है? तो राष्ट्रीय ध्वज में जो रंग होते हैं उसमें से कौन सा रंग भूमि की उपजाऊता, विकास और मंगलता को दर्शाता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी, हरा, ठीक है, यानी राष्ट्रीय ध्वज का जो हरा रंग है। भूमि की उपजाऊता का मतलब यह कि जो हमारी भूमि की उपजाऊ होती है हरी भरी होती है, तो इसलिए हरा रंग, ठीक है। चलिए आगे बढ़ा जाए, अगला क्वेश्चन क्या पूछ रहा है हमारा? अगला क्वेश्चन है कि विष्णु धर्मोत्तर पुराण के आधार पर मुख्य वर्ण कितने बताए गए हैं? वर्ण मतलब आपका रंग से है, रंग जो होता है उसको वर्ण कहते हैं, ठीक है। तो विष्णु धर्मोत्तर पुराण के आधार पर मुख्य रूप से कितने रंग बताए गए हैं? पाँच, तीन, आठ या दो? तो आप लोग भी कमेंट्स बॉक्स में फटाफट कमेंट्स डालिएगा मेरे उत्तर देने से पहले, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर सात का हम लोग राइट आंसर देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सात का आपका राइट आंसर हो जाएगा ए, पाँच। विश्व धर्मोत्तर पुराण के आधार पर मुख्य वर्ण कितने बताए गए हैं? पाँच बताए गए हैं। कौन कौन से हैं वो मित्रों? वो है लाल, पीला, ठीक है, नीला, सफ़ेद और काला। तीन और दो पाँच, ठीक है। लाल, पीला, नीला, सफ़ेद, काला, यही है मुख्य वर्ण जो विश्व धर्मोत्तर पुराण के आधार पर बताए गए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, निम्नलिखित में प्राथमिक रंग कौन से हैं? ठीक है, कौन से हैं प्राथमिक रंग? पीला, सफ़ेद या काला, लाल, पीला, नीला, लाल, काला, नीला या पीला, लाल, हरा। तो प्राइमरी रंग इनमें से कौन से हैं? तो क्वेश्चन नंबर आठ का आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, लाल, पीला, नीला। प्राथमिक रंग कौन से हैं? लाल, पीला और नीला। तो आठवां का राइट आंसर बी। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, किसी भी बोतल का रेखांकन करने के लिए इनमें से किस ज्यामितीय आकार का प्रयोग करते हैं? किसी भी बोतल को जो है रेखांकन करना है तो इनमें से किस ज्यामितीय आकार का प्रयोग करेंगे हम? त्रिभुज का, वृत्त का, वर्ग का या बेलन का? तो क्वेश्चन नंबर नौ का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों डी, बेलन का, क्योंकि बेलन आपने देखा होगा बिल्कुल ऐसा होता है, ठीक है, कुछ ऐसा बेलन जिसको सिलेंडर बोलते हैं, मैथ की भाषा में जो है इसको सिलेंडर बोलते हैं, इसकी हाइट होती है या आर होता है, ठीक है, तो यही बेलन है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसका रूपप्रद कला से संबंध नहीं है? इन चारों में से किसका जो है रूपप्रद कला से संबंध नहीं है? रेखा, वर्ण, स्वर या अंतराल। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी, स्वर से इसका कोई संबंध नहीं है रूपबद्ध कला से, क्योंकि स्वर, स्वर जो है वो हिंदी के वर्णमाला में स्वर और व्यंजन जो पढ़ा जाता है या इंग्लिश में, ठीक है, उसकी, उसको स्वर कहते हैं, उस स्वर की बात कर रहे हैं वो। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, निम्नलिखित में से स्केच में क्या दिखाता है? निम्नलिखित में से जो स्केच में है वो क्या दिखाता है? रेखीय गुण दिखाता है, पोत दिखाता है, बिंदु दिखाता है या तान दिखाता है? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आपका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, रेखीय गुण। स्केच में क्या दिखाता है? रेखीय गुण दिखाता है, ठीक है। आगे बढ़ें, अगला क्वेश्चन देखिए, पूछ रहा है अंतराल खाली स्थान है को कहते हैं, क्या कहते हैं? पोत कहते हैं, क्षेत्र कहते हैं, रंग कहते हैं या तान कहते हैं? तो इन चारों में से अंतराल को कहते क्या हैं? तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों क्षेत्र, B is the right answer. बारहवां का अंतराल को हम कहते हैं क्षेत्र, एरिया। अगला क्वेश्चन है कि एग टेम्परा पेंटिंग तकनीक का सही क्रम चुनिए, ठीक है। एग टेम्परा पेंटिंग तकनीक है ये, उसका सही क्रम क्या है? गेसो पेंटिंग, पाउसिंग या ड्राइंग, गेसो ड्राइंग पाउसिंग या पेंटिंग, गेसो पाउंसिंग ड्राइंग या पेंटिंग, ड्राइंग पेंटिंग गेसो या पाउंसिंग। तो कौन सा इसमें से सही क्रम है? तो क्वेश्चन नंबर तेरह का आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी, गेसो पाउंसिंग ड्राइंग पेंटिंग, यही है एग टेम्परा का सही क्रम, ठीक है। एग टेम्परा जो है एक ऐसा प्रोसेस है कला का जो सभी देशों में प्रचलित है ये, ठीक है। इसके लिए दीवार, कपड़ा, कष्टफलक, रेशम, कागज, भोजपत्र, जितना मैं बोल रहा हूँ ये सभी इसके आधार हो सकते हैं इस वस्तु के, ठीक है। तो उसी को कहते हैं। और एक टेम्परा में होता क्या है, पदार्थ में जो है गोद, अंडा, केसिन इत्यादि हो सकता है, यानी उसको मिला के एक टेम्परा का क्रम बनाया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ा जाए, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, बर एक एक प्रभाव है जो निम्नलिखित में से किस पर पड़ता है। बर जो है वो एक प्रभाव है, तो इनमें से निम्नलिखित में से किस पे पड़ता है? काष्ठ पर, धातु पर, कैनवस पर या स्टोन पर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का आपका राइट आंसर क्या होगा? बी, धातु पर। बर एक प्रभाव है जो निम्नलिखित में से किस पे पड़ता है, तो ये धातु पर पड़ता है। और बर है क्या? एक उभरा हुआ किनारा होता है, ठीक है, उभरा हुआ किनारा, ठीक है, एक उभरा हुआ किनारा होता है, ठीक है, जिसमें होता यह है कि यह एक अवांछनीय पदार्थ है जिसमें फिनिशिंग के समय इसको क्या किया जाता है, हटाया। जब कोई काम करके फिनिशिंग किया जाता है, फिनिशिंग, तो उस समय इसको क्या किया जाता है, हटा दिया जाता है, एक अवांछनीय पदार्थ, ठीक है, उसी को बर्र कहते हैं। आइए इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या पूछ रहा है आपका? पूछ रहा है कि रेखाओं की प्रकृति को मनोवैज्ञानिक प्रभाव से सम्मिलित करें। यानी ये जो रेखाएं दी हुई हैं सामने ए बी सी करके, इनको, ये जो रेखाएं दी हुई हैं इनके प्रवृत्ति के हिसाब से मनोवैज्ञानिक तरीके से इसको सम्मिलित करें, कौन किससे रिलेटेड है, ठीक है। सहजता, दूरी, ऊंचाई व शक्ति, झांझावता एवं तनाव, उलझी रेखाएं, वर्तुल रेखाएं, क्षैतिज रेखाएं, ऊर्ध्वाधर रेखाएं। तो कौन सा सही है इसमें से? एक, दो, तीन या चार सही है। दूसरा कह रहा है तीन, दो, चार या एक सही है। तीसरा कह रहा है दो, चार, एक या तीन सही है। और चौथा कह रहा है दो, तीन, चार या एक सही है। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आपका जो राइट आंसर हो जाएगा मित्रों वो हो जाएगा डी, चौथा, डी मतलब चौथा, ठीक है, दो, तीन, चार और एक। अब ध्यान से देखिए, मैं आपको जो है दिखा के समझा रहा हूँ। सहजता जो है, सहजता वो किस पे आएगा? दो पे, यानी दो है वर्तुल रेखाएं सहजता को, ठीक है। दूसरा है तीन, तो दूरी जो है वो तीसरे पे आएगी, क्षैतिज रेखाएं। तीसरा है चार, तो ऊंचाई जो है वो चौथे पे आ जाएगी, ऊर्ध्व रेखाएं। और झांझौता और तनाव जो है तो वो आ जाएगा इस पहले पे, ठीक है। तो होगा दो, तीन, चार और एक राइट आंसर, ठीक है। तो मित्रों कैसी लगी आज की हमारी वीडियो और कैसा लगा आज का हमारा बताया गया ये कला के तत्व से important question back to back comments box में जरूर बताइएगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिएगा। तो चलिए मित्रों आज के लिए दिया कल फिर मिलेंगे इसी समय इसी टाइम लेकर कुछ और बेहतरीन क्वेश्चन। तब तक के लिए नमस्कार।